स्मस्कार दोस्तों आपके लिए नौकरी लगाओ.com के द्वारा RRB, NTPC, Group D, SSC, JEE और Different Bank के Government Jobs के लिए जो एक्जाम्स लिए जाते हैं उसकी तयारी के लिए मैं एक कोर्स लेके आया हूँ आप लोगों के लिए वो है Intelligence and Reasoning का तो दोस्तों Intelligence and Reasoning के बहुत सारे टॉपिक हैं जो different exams में common होते हैं जैसे की RRB, NTPC और Group D और SSC, JEE इसमें बहुत सारे आपके Intelligence and Reasoning के questions आते हैं उनके topics common होते हैं ठीक है, उनके level भी लगभग समान होते हैं लेकिन Group D का level थोड़ा सा कम होता है याट मींस, Group D के question थोड़े easy होंगे NTPC से और NTPC के question लगभग same level के होंगे SSC, JEE के बराबर तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले intelligence and reasoning जो section है RRB NTPC में तीन section है पहला है general awareness दूसरा intelligence reasoning और तीसरा है quantitative aptitude quant बोलते हैं उसे या फिर उसको आप कह सकते हो mathematics syllabus में आपके दिया हुआ है mathematics के नाम से तो मैं आपका जो intelligence reasoning का part है उसको deal करूँगा ठीक है तो इसमें जितने भी topics आपको मैं बताऊँगा वो सारे one by one मैं आपको देते जाऊँगा deliver करते जाऊँगा और आपको इसके लिए बहुत अच्छे से notes बना लेना है आपको कोई भी book खरीदने की जरूरत नहीं है योकि सारा कुछ जो भी video आएंगे आपके उससे cover हो जाएंगे तो आज हमारा पहला topic है analogies का लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि क्या क्या topic होने वाले है ठीक है तो आप देखिए सबसे पहले topic 1 topic 1 है हमारा analogy का उसके बाद topic 2 है topic 2 कौन सा है topic 2 है completion of number and alphabetical series जो number series alphabetical series होती है उनमें कोई एक बीच का term छोड़ दिया जाता है like 2 4 question mark 16 like this तो हमको यह find करना होता है कि इस question mark की जगा पे क्या आएगा यह blank होता है इसके लिए options दिये होते है तो यह number series का problem होता है मतलब की number series को complete करना ऐसे ही alphabetical में होता है वो आगे देखेंगे next है आपका coding decoding third topic है after that mathematical expressions fourth topic है after that similarities and differences यह भी next topic है आपका fifth topic छटवा topic है relationships मतलब की blood relations होते हैं इस टाप के questions में हाएंगे analytical reasoning यह आएगा आपका seventh cellulism jumbling when diagrams आगे बढ़ते हैं इस तरह से आपके puzzle data sufficiency हो गया statement conclusion हो गया and statement course of action decision making maps interpretation of graphs तो यह आपके टोटल 17 to 20 topics कुछ तीन topic मैं और बाद में कराऊंगा आपको तो इन सभी 17 topics के मैं आपको tricks दूँगा और इसके अलग-अलग concepts को आपको मैं समझाने वाला हूँ ठीक है दोस्तो चलिए चलते हैं हम लोग analogy के part पर सबसे पहले मैं आपको analogy का मतलब बताना चाहूँगा analogy में analogy का मतलब होता है समानता लग की similarities क्या है आपको यह जो symbol है इसका मतलब पता होना चाहिए और इसका मतलब पता होना चाहिए इसका मतलब की अगर यहाँ पर कोई number है A कोई alphabet है A और यह है आपका B और यहाँ पे C है और यहाँ पे D तो अगर A और B के बीच कोई relation है या कोई similarities है ठीक है? A और B के बीच अगर कोई similarities है यह A और B के बीच अगर कोई similarities है तो इस चीने का मतलब है कि वैसी ही similarity C और D के बीच में होगी ठीक है? और इसको clear करने के लिए हम आगे चलते हैं पहले question पे observe the relation observe the relation between first pair of words and identify the pair that has the same relationship from the below four options तो आपके चार options कौन कौन से है? यह आपके चार options दिये हुए है यहाँ पे आपको ठीक है? यह क्यों हो गया? तो यहाँ पे आपको चार options दिये हुए है लेकिन पहला जो pair है जिसे मैं A और B की बात कर रहा था भी तो A और B के हिसाब से जो pair दिये हुए है आपको वो क्या दिये हुए है? A और B के हिसाब से जो pair है वो इसको मान लेते हैं A pair A और B का एक pair है यह तो पहला क्या है हमारा? Stool Stool जानते हैं आप लोग क्या होता है? Stool और Bench Stool और Bench के बीच क्या similarities है? क्या समानता है? उसको आपको पहचानना है है ना? तो Stool क्या होता है? किसी भी एक आदमी के बैठने के लिए होता है Stool ठीक है? और Bench क्या होता है? Bench में एक से ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं मतलब कि Stool में सिर्फ एक ही आदमी बैठ सकता है और Bench में एक से ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं तो यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है? कि Stool एक छोटी ही काई है और Bench एक बड़ी ही काई है साथ में अगर अब आप्शन्स को देखेंगे तो इसी तरह का एक रिलेशन हमको अप्शन्स में भी खोजना है तो पहला अप्शन है कारपेंटर और चेयर तो कारपेंटर किसको बोलेंगे? जो क्या करता है? फर्नीचर का काम करता है चेयर्स बनाता है ठीक है? चेयर जिसमें बेठा जा सकता है बैठने के लिए use होता है तो यहाँ पे ऐसा कोई है क्या relation जो stool और bench के बीच था नहीं है chair और table इनके बीच भी कोई relation नहीं है उस तरह का wood और steel यह तो बिलकुल भी नहीं है तो आप यह last option देखिए foot rule and yard stick foot rule and yard stick foot rule मतला foot को measure करने के लिए और yard stick मतला yard को measure करने के लिए तो जो foot rule होता है वो foot को measure करेगा जो की छोटी काई है और yard stick क्या करेगा बड़ी काई को measure करेगा इसलिए यह जो relation है stool और bench में क्या होता है था stool में कम लोग बैट पा रहे हैं bench में एक से ज़्यादा लोग बैट पा रहे हैं वैसे ही foot rule क्या measure कर पाएगा foot को measure कर पाएगा yard stick क्या कर पाएगा उससे बड़ी काई को measure कर पाएगा that is why the correct answer is option D option D is the correct answer तो इस तरीके से हमने क्या किया पहले stool और bench के बीच के relation को समझा उनके बीच की similarities को समझा उसके बाद हमने answer को ढूंड लिया similarly आप देखेंगे next question हमारा bird wings क्या दिया हुआ है पहला word दिया हुआ bird दूसरा दिया है wings इनके बीच क्या relation है एक पक्षी का उसके पंखों के बीच क्या relation है पक्षी अपने पंखों के द्वारा ही क्या करता है उड़ता है वैसे ही मचली मचली जो है वो क्या है मचली का काम तैरना मचली कहा होती है पानी में और bird पक्षी कहा होता है हवा में उड़ता है मचली कहा तेरती है? पानी में. तो मचली को क्या चाहिए होगा तेरने के लिए? मचली में क्या लग klei होते हैं? Finns होते हैं. मचली के पास क्या होते हैं? Fins. जिससे वो क्या करती है? तेरती है. लेकिन यहां पे कुछ student confused हो सकते हैं. जैसे कि यहां option ने gills भी दिया हुए gills का क्या use होता है मचली gills के द्वारा सास लेती है इसलिए gills गलफडे होते हैं वहां से वो सास लेती है जो fins होते हैं उससे वो तैरती है तो मचली काम क्या है तैरना तो वो क्या करेगी fins के द्वारा तैरेगी तो यहाँ पे answer क्या हो जाएगा correct answer हमारा fins हो जाएगा मतलब की bird और wings इनके बीच की similarities पता करी और fish और दिये गया options के बीच में similarity को पता किया है ठीक है इस अभी question पूछे जा चुके हैं आप क्या रभी NTPC और या group DO इस तरह से पूछे जा चुके हैं इसके बाद number से आता है number से आया तो कैसे करना है 7528 532 62 फिर 4673 तो यह कैसे पहचान हो गया तो कैसे करना है इसको देखे यहाँ पे दो की जोड़ी बना लिजी आप 75 और 28 की तो पहले क्या है आपका odd है उसके बाद क्या है इसमें भी देखिए 53 क्या है एक odd number है और 62 क्या है even number है अब यहाँ पे देखते हैं यह क्या है 46 even number है और 73 क्या है odd number है अब options में देखते हैं even odd का देखना अबने को पहला even होना चाहिए दुसरा odd होना चाहिए तो पहला even किसमें है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो किसमें बचा, c में है, even है, फिर odd है, the correct answer is 2451, is the correct answer, okay, next देखते हैं हम लोग, based on the analogy given, based on the analogy given, find the missing word from the given options, first, mother और child, mother क्या दे सकती है, बच्चा दे सकती है, वैसे ही cloud, बादल क्या दे सकते है, बारिश दे सकते है, ठीक है, तो बारिश क्या होगा, correct answer होगा, after that, based on the analogy given, यह आप लोगों के लिए homework में छोड़ देता हूँ, एक question, यह question आप try करिए, अगर नहीं बनता, तो comment करिए, हम लोग comment के बाद video बनाएंगे, अलग से इसका solution दे देंगे, फिलाल मैं आपको answer बता देता हूँ, इसका answer हो सकता है, मैं बस possibility आपको बता देता आप try करके देखिए, क्या होता है, इसके बाद हम लोग चलते हैं, कुछ common relationships मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्या common relationships होते हैं, जिन से question पूछे जा सकते हैं, यह सारे PDF मैं आपको बता रहा हूँ, यह सारे PDF आपको available कर दिये जाएंगे, यह आपको सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, common relationship क्या होते हैं, तो यहाँ पे पहला दिया हुआ है common relationship के अंदर, country and capital, पहले country का नाम होगा, फिर capital का नाम होगा, capital मतलब क्या होता है, राजधानी, किसी भी देश की राजधानी होती है, तो देश का नाम क्या है, अफगानिस्तान, और क्या दिया हुआ है, capital काबुल, तो काबुल is the capital of अफगानिस्तान, ऐसा आपको initial relationship वो दिया रहेगा, और second में आपसे यह सब पूछ सकता है, तो यहाँ पे मैंने enlist किये हुए है, यह बहुत ही important है, इस सब को आपको note करना है, और practice करना है इसका, यह आपको पता होनी चाहिए कि कौन से country का capital क्या है, तो से पहले आपन देखते हैं, Australia, so Australia का capital क्या है, Canberra, Australia का capital Canberra, Australia का Vienna, Canada Ottawa, Japan का Tokyo, Italy का Rome, Egypt का Cario, France का Paris, इस तरीके से बहुत सारे इसमें relation बन जाएंगे, तो एक और आपन next देखते है, state and capital, state and capital next है, इसमें देखते है, पहला देखते है, महरास्टरा, state का नाम है, और उसका capital क्या है, Mumbai, so Mumbai is the capital of Maharashtra, Maharashtra का capital क्या है, Mumbai है, ऐसे ही बहुत सारे एक्जांपल और हो सकते है, करनाटका, बैंगलोर, आसाम, डिसपूर, बिहार, पटना, सिक्कीम, गैंटॉक, कैरला, तिर्विंद्रम, नागलेंड, कोहिमा, वैस्बंगाल, कुलकाता, तमिलना तो यहां पर महारासhtra, Mumbai की बीच, relationship हम देख पा रहे है, क्या है relationship, कि महारासhtra, state है, and capital is Mumbai, so अगर आपको उडिशा दिया हुआ है question में, और options में दिया हुआ है, बैंगलोर, भुनेश्वर, गांधी नगर, तो आंसर क्या होगा, उडिशा का जो capital है, रास्धानी है, क्या ह country है, उसकी currency क्या है, सबसे पहले आप देखिए, कि India, दिया हुआ है, इंडिया, तो उसकी currency क्या दिया हुई है, रुपी, तो हमको क्या समझ में है, कि India और उसकी currency के बारे में दिया है, मतलब किसी country और उसकी currency के बारे में बता दिया है, ठीक है, तो अगर आपको फिर उसक इसके बार next दिया हुआ है साथ में, मैं draw करके बताता हूँ आपको, इस तरीके से 4 point उसके बार दिया आपको इराक, और आपको find करना है इसका currency क्या है, तो आपको पहले समझना होगा कि इंडिया रूपी के बीच क्या relation है, तो इंडिया क्या है country है, और currency क्या है, रूपी है, तो इराक क्या है, एक country है, यह आपको पता होना चाहिए, उसकी उसकी currency क्या है, दिनार, इराक की currency क्या है, दिनार है, इस तरीके से हम यह third common relationship देख लिए, इसके बाद next है, instrument and measurement, ठीक है, कि क्या instrument है और वो measure क्या करते है, यह technical वाले आसानी समझ सकते हैं इसको, कि instrument जैसे barometer होता है, barometer क्या measure करता है, pressure को measure करता है, दाब को measure करता है, barometer, barometer is an instrument used to measure pressure, तो इसके और भी क्या example हो सकते है, thermometer, thermometer क्या measure करेगा भई, temperature measure करेगा, hydrometer क्या करेगा, humidity, emitter क्या करता है, current को measure करता है, voltmeter, voltage को करेगा, wattmeter, power को करेगा, odometer, speed को कर रहा है, scale, length को measure करने किलता है, screw gauge, thickness के लिए होता है, इस तरीके से कर सकते हैं, उसके बाद होता है quantity और units, जैसे कि हमारी quantity क्या है, length, length हमारी क्या है, quantity है मालो, तो उसका unit क्या होगा, meter होगा, वैसे ही, अगर time हमारी quantity है, तो unit क्या होगा, second, resistance या power हमारी quantity है, तो watt क्या होगा, उसकी unit होगा, force अगर quantity है, तो unit क्या होगा, newton होगा, pressure अगर quantity है, तो pascal क्या होगा, unit होगा, इस तरीके से common relationships बन सकती है, नेक्स्ट है अन्डिवीज्वड एंड गॡूप जैसे सेल्र सेलर्स सेलर्स और कृव तो एक सेलर सेलर होगया जिसको सेलर्स है जैसे अपने समुद्रू पर जाते हैं सेलर्स ना तैराके सेलर्स जा रहे और अगर वह बहुत सारे लोग हैं बहुत सारे सेलर एक साथ है तो उसको क्या बोलेंगे... क्रिव बोलते हैं... जैसे बहुत सारे शिप है तो क्या बोलेंगे उनको... बेड़े हैं बहुत सारी तो Fog Fog बोलेंगे इसी तरीके से Fish के जुन्ट को क्या कहेंगे Shawl Musicians के जुन्ट को क्या कहेंगे Band कहेंगे और क्या कहते है Soldiers Soldiers के ग्रुप को क्या कहेंगे Army Kettle के ग्रुप को क्या कहेंगे heard कहेंगے तो इस तरीके से ministers के group को क्या कहेंगे council तो यहाँ पे individual और group के बारे बता है एक individual मालोdoes seller है तो उनकी group को क्या कहेंगे cream तो इसी तरीके से question 방 किये जा सकते हैं next similarity देखते हैं दोस्तों आप कभी भी कोई भी doubt होता है आप वीडियो में comment कर सकते हैं हम लोग within आपको 30 minutes to 2 hours के बीच में आपको answer कर देंगे टाइम को ख्याल रखेंगे बहुत late ना करें वीडियो release होने के बाद एक दिन के अंदर आपने comments दें ताकि हम लोग इस पे react करके next video जल्दी से जल्दी आपको दे पाएं next है आपका animal and young one ठीक है cow cow का बच्चा एक जानवर है क्या cow cow का बच्चा क्या होता है calf calf is the one young one of cow bear का क्या होता है cub होता है hen का chick cat का kitten man का child man का क्या हुता है child होता है तो इस तरीके से यह है male, female का horse is male female is male अकर आपको question दे दिया है dog उसके बद पूछा क्या होगा dog होता है truck का pensar cow को क्या होता है हैं होता है लाइन का लाइनस होता है ठीक है इस तरीके से कर सकते हैं इसको नेक्स्ट है एनिमल एंड मुव्मेंट जब एनिमल है और उनके मुव्मेंट को क्या कहते है ठीक है वो उनके चलने को क्या कहते है तो वैडलिंग, वैडलिंग is the name given to the movement of duck डख के movement को क्या कहते हैं, वैडलिंग, वैडल, वैडल होता है, वैडल करता है ओल क्या करता है, फीट करता है, एलिफेंट, एम्बल करता है इस तरह के से डंकी ट्रॉट करता है, रैबिट, लीप करता है तो थोड़े English पता होना चीज़ के लिए, साथ में आपको animal और उनके sounds के बारें पता होना चाहिए इसे डॉट क्या करता है, डॉट क्या करता है, बार्किंग करता है, डॉट बार्क करता है cat क्या करती है, cat meow करती है, ऐसा आवाज निकालती है, वैसे ही all क्या करता है, हूट करता है बतलब उल्लू की बोली को हूट कहता है, हूट करता है वो नहीं साथ ये question include किया एक test series में, देखिए आप लो कॉक क्या करेगा, क्रॉ करेगा, क्रॉ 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 इस तरीके से, उसके बाद है individual thing and class lizard क्या है, belong to the class of reptiles, reptile के class का lizard होता है, ठीक है man क्या है, mammal क्या है, ostrich क्या है, bird क्या है, frog, amphibian क्या है, red, rodent क्या है इसी तरीके से, individual and dwelling place, ठीक है a dog leaves in a kennel, dog कहां रहता है, kennel में रहता है loin कहां रहता है, gufa में रहता है, den में रहता है इसी तरीके से, आप और देख सकते हो, यह loin के लिए है और यह dog के लिए है, bird के लिए nest होता है, mouse hole में रहता है, spider web में रहता है, jal में रहता है इस तरीके से, आप इस पर देख सकते हो, बहुत सारे common types है, इसी से question बनता है car, कहां रहती है, कहां रखा जाता है, car को, garage में रखा जाता है ठीक है, car को कहां रहता है, garage में animals को कहां रखा जाता है, zoo में इसे टाप से medicine को कहा रखा जाता है dispensory में रखा जाता है fish को कहा रखा जाता है aquarium में यह इस टाप के common analogies और similarities है games and place of playing कौन से game है कहा खेले जाते है तो badminton कहा खेले जाता है court में खेले जाता है badminton court होता है ठीक है boxing कहा की जाती है ring में की जाती है hockey ground में खेला जाता है tennis court में खेला जाता है wrestling arena में होता है यह question आ चुका है as it is question आता है इसको याद रखना है आपको worker and tool ठीक है anvil is the tool used by a blacksmith blacksmith मतलब लोहार anvil यूज करता है थोड़ा यूज करता है वैसे कारपेंटर शॉआ तलब कारपेंटर जो है वो क्या करेगा आरी यूज करेगा लेखक pen यूज करता है doctor stethoscope यूज करता है ठीक है chef knife यूज करता है soldier बंदूख यूज करता है Solder Gun, Farmer, Hull यूज़ करता है, तो यह सब common है, यह सब आते हैं, Tool and Action, Needle, Sieve, Needle का काम क्या होता है, Sieving का, Sili का काम होता है, Knife का काम क्या होता है, Cut करना, Chisel का Carve करना, तो पता होगा सबको Chisel के बारे में, Gun का काम क्या होता है, Shoot करना होता है, Shield का काम होता है, Guard करना होता है, यह सब Loudspeaker का काम होता है, Amplify करना, तो यह एक common types है, आपको पता होने चाहिए, जब भी आपको वर्ट पढ़ो, तो आपको दिमाग में जाना चाहिए, कि इनकी बीच क्या समझना है, कि एक Tool है, Needle, और इसका Action क्या है, Sieve करना है, बाकी same similarity, Second में में भी होगी, Second pair में भी आपको देखनी है, Worker and Working Place, तो Chef कहां Worker करता है, Kitchen में, अगर ऐसा दिया होता, आपको यह समझना है, यह नहीं दिया होगा, आपको, question में यह आपको नहीं दिया होगा, आपको समझना पड़ेगी, कि Chef है, Chef और Kitchen के बीच क्या है, तो Chef क्या है, खाना बनाने वाला है, और Kitchen जहां खाना बनाया जाता है, ठीक है, तो Chef Kitchen से रिलेटेट किस तरह हुआ है, कि Chef खाना बनाता है, और खाना कहां बनाया जाता है, Kitchen में, ऐसी, Farmer, Field, तो Farmer किसान है, कहां खेती करता है, खेत में, ठीक है, Seller, कहां होता है, Ship में होता है, जहाज में होता इस तरह से आप समझ सकते हो, आर्टिस्ट कहां काम करते हैं, थीटर में, लॉयर कोट में काम करते हैं, टीचर स्कूल में, इंजिनियर साइट पे, जहां वर्क होता है, सर्वेंट हाउस में, वेटर रेस्टोरेंट में, गेंबलर के सीनों में, ये कुश्चन भी आ चुका है, so सारे जो question हैं दूस्तों यह इस PDF में आपको पूरे cover हो जाएंगे ठीक है और इसी से ही आएंगे question आगे भी जो question आने वाले आपके upcoming exam में वो ऐसा मसोचे कि यहां से हटके होगे वो सब यहीं से लिए जाएंगे so be prepared इसको पूरा prepare करिए पूरा यात करिए क्योंकि at least दो question आते ही है हर exam में एक से दो question आएंगे ही और आपको गलत नहीं होगा आपको पूरा-पूरा marks मिलेगा दो number बहुत बड़ी बात होती है दो number मिलना क्योंकि दो number से ही job decide हो जाता है टीक है असान पार्ट नहीं होता ही है थोड़ा सा इसमें study चाहिए बस एक बार कर लो फिर तब बोजाएगा तो पार्ट होल रहे पैन और नीब नीब एक छोटा सा पार्ट है किसका पैन का पैन का एक छोटा सा पार्ट है नीब ठीक है तो पैंसिल की पैंसिल का छोटा पार्ट क्या होगा लीड होगा ठीक है सरकल का एक छोटा सा पार्ट होता है आर्क एरोप्लेन का कॉक्पिट उसका छोटा पार्ट होता है क्या पेर है दोनों ये पेर आपको समझना पड़ेगा तोछी चेर टेवल क्या एक पेर है शू और शॉक्स की चकल जैसे ही ये दोनों क्या है एक पेर है चेर टेवल पैंसिल, रॉबर या फिर इरिजर लॉकेड की तालाचाबी दर्वाजा और खेड की प्रश्णर उत्तर, question and answer, shirt and trouser, यह सब क्या है एक दूसरे के pair होते हैं तो यह सब आपको करना है study and topic, और निथोलोजी, birds, और थिनलोजी is the study of birds study किस टैप की और निथोलोजी, और निथोलोजी किस की study करता है, किस topic पे, bird पे ठीक है, तो वैसे ही, anthropology किस पे, आद्मियों पे करता है, seismology किस teach का करता है, earthquake का करता है यह सब आपके, physiology body का करेगा, pedology soil का करेगा, botany plant का करेगा, यह भी आ चुका है, botany plants, question आ चुका है तो इसी से आना है आपको सारे question, अभी जो नहीं है वो आ जाएंगे आप अच्छे से prepare कर लीजे, बेटर हुआ work and intensity तो work क्या है आपका word, word क्या है word anger, anger मतलब क्या होता है, गुसा अग गुसा बहुत तेज आए तो उसको क्या कहेंगे, rage touch मतलब होता है चुना और बहुत तेज चुए तो push, धक्का देना हो जाता है quarrel मतलब छोटी से लड़ाई हो गए वार मतलब एक बहुत बड़ी लड़ाई, intensity बहुत जादा है war बोले तो बहुत बड़ी लड़ाई, intensity बहुत जादा है वैसे ही error error मतलब एक छोटी से चीज हो गए लेकिन इसी का बड़ा रूप क्या है blender, blender mistake speak मतलब सिर्फ बोलना, कम हवाज निकालना shout मतलब जोर से चील लाना, shore करना wish मतलब एक छोटी सीख चा लेकिन desire मतलब intensity बड़ गई word और इसके intensity पे है word and synonyms है word उसका दूसरा नाम blend मतलब mix करना prestige मतलब predict करना यह सब house, home दोनों क्या एक दूसरे के synonyms है अब antonyms वाले आ गए deep, shallow attack attack का उल्टा क्या defend करना attack का उल्टा, defend करना होता है ठीक है वैसे ही deep लब गहरा shallow मतलब उथला होता है इस तरह से आप start कर सकते है के बाद cruel और kind हो गया तो इस तरह से कुछ मेरे साब से 25 टाइप के आपको मैंने बता दिया है common analogies मैंने बता यह लगबक 25 टाइप के ही है तो यह पचीसो टाइप को आपको बहुत अच्छे से प्रुपेर कर लेना है लिख लेना है और इसमें जितने भी चीजे दी हुई है सब बहुत बहुत ज्यादा important है ठीक है और यह नौकरी लगा.com की तरफ से specially आपके लिए design किया गया है rrb ntpc और group d rrb ntpc के लिए और group d के लिए design किया गया है इसको आप रोज पढ़िए रोज practice करिए आदे घंटे 15 मिनाट जैसा भी जब कभी भी लगे तो आप doubts पूछ सकते हैं meaning अगर आपको नहीं आ रहा net पे देख सकते हैं dictionary use कर सकते हैं फिर भी ना हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं तुरन बताएंगे आपको ठीक है तो पहले आपको क्या करना है relationship पहचानना है और उसके बाद आपको चलिए हम लोग कुछ questions कर लेते हैं इसकी उपर और मेरे पास questions है आपके विए examples हैं चलिए कुछ questions है वो करते हैं ठीक है तो आप लोग पहले relation समझ जाए relation क्या है हमारे पास newspaper फॉस्ट वर्ड है second press तो newspaper कहा prepare होता है कहा बनता है press में newspaper बनता है तो cloth कहा बनेगा cloth कहा बनना चाहिए textile tailor tailor तो सीलता है बनाता तो नहीं है चपता है paper तो हाँ चपता है press में वैसी meal में क्या बनेगा कपड़ा बनाया जाएगा second देखिए anemia or blood तो anemia मतलब क्या होता है खून की कमी anemia कि से related है blood से anarchy मतलब the state of lack of government तो उसको क्या बोलेंगे disorder disorder नहीं government से related है तो यहां पर क्या आ जाएगा government आ जाएगा जो कि हमरा next option क्या है B next है cattle herd मतलब यहां पर क्या समझ में रहा है कि cattle क्या है एक और cattle की पूरे जून को क्या कहते है herd कहते है cattle एक entity है इसके पूरे जून को क्या कह रहे है हम लोग herd कह रहे है तो sheep भेड़ो के जून को क्या कहेंगे अब भी बताया था आपको fog कहेंगे fog कहते है ठीक है option a is correct next botany botany क्या study of plants entomology किसका insects कीडो क्या study करता है entomology topic क्या होता है entomology का insects acting कहा होती है theater में acting कहा होती है gambling कहा होगी gambling कहा होगी club में बार में जिम में casino में होती है gambling vigilant alert है ना vigilant alert के एक दूसरे के synonym है synonym मतलब समनार्थी सब्द होते है vigilant और alert तो वीएबल क्या हो जाएगा वीएबल होगा feasible वीएबल का दूसरा नाम है feasible वीएबल भंगुर हो जाना फेद मुंबई महारास्ट्रा मुंबई क्या है capital of महारास्ट्रा तिरुबेंदरम किसका capital है बताए कैरला का capital है तिरुबेंदरम is the capital of कैरला menu food ठीक है वैसे ही food को menu में दिया जाता है catalog के लिए books होती books is the correct answer next pulp paper pulp is the basic raw material paper बनाने के लिए क्या raw materials हो रहा है pulp so वैसे ही hemp बनाने के लिए क्या यूज़ोता है किसके लिए है है hemp use होता है rassi बनाने के लिए rope को बनाने के लिए हम hemp use करते है hemp क्या है pulp क्या है paper बनाने के लिए raw material है ठीक है दोस्तों आपको अलग से एक important information मैं देना चाह रहा था यह जो भी आप course कर रहा हो यह वीडियो आपने देखी इसको समझा इसके बाद आप feedback जरूर दीजिए और अपने feedback में अपने doubts को रखिए आप comment में अपने doubts को लिखिए और हमें बताइए हम लोग एक दिन के बाद एक नया वीडियो लेके आएंगे जब हमारे comments आना बंद हो जाएंगे तो हम next topic पर जाएंगे और जब भी यह पूरा अपना reasoning खताम हो जाएगा तो मैं आपको पूरे previous paper एक साथ करवाऊंगा और भीच भीच में आपको जैसे यह अभी क्या हुआ analogy का topic हुआ तो analogy के topic का आपको online test मैं provide करूँगा इसका मैं आपको online test provide करूँगा 10 to 20 question का और यह online test similar होगा railway के exam pattern के according इसमें कितने होगे 10 to 20 question होगे और particular एक question के लिए आपको 30 seconds दिये जाएगा उन 30 seconds में आपको बनाना होगा time limit उसी साब से होगा और इसमें जितने भी लोग participate करेंगे उनकी एक पूरी मैं ranking दूँगा कि कौन first है कौन second है उससे आप अपने आपको compare कर सकते हो और बहुत सारे लोग जुड़े होए तो ranking आपको अच्छी पता चलेगी क्ज ढ़िधा आपको हुआ काई भी टापको जुड़े होगा क्ज़ का आपको बनापको झाल झाल